पश्चिमी सिंहभूम जिले के गोइलकेरा थाना क्षेत्र में बुधवार को सुरक्षा बलों के साथ भाकपा माओवादियों के साथ मुठभेड़ में डिप्टी कमांडेंट को गोली लगी है, जिससे वे गंभीर रूप से घायल है। डिप्टी कमांडेंट का नाम दीपक कुमार तिवारी है। वह 209 कोबरा बटालियन में तैनात है। उन्हें इलाज के लिए एयरलिफ्ट कर रांची ले जाया गया है। गोइलकेरा थाना क्षेत्र के पंचाल बुरू गांव में पुलिस और नक्सलियों के बीच हुई मुठभेड़ में 209 कोबरा बटालियन के डिप्टी कमांडेंट दीपक कुमार तिवारी घायल हो गए हैं। जानकारी के अनुसार घात लगाए नक्सलियों ने कोबरा बटालियन पर गोलीबारी शुरू कर दी, जिसमें कोबरा बटालियन के डिप्टी कमांडेंट दीपक कुमार तिवारी को गोली लगी है। वहीं जिस एरिया में मुठभेड़ हुआ है, पुलिस उसे सील कर सर्च अभियान चला रही है।